Hello and welcome to the YouTube channel. जैसा कि आपको पता है कि सिलेबस आ चुका है Supervisors post के लिए JKSSB की तरफ से, और इस सिलेबस को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पार्ट नंबर वन में जनरल ग्रेजुएट लेवल का सिलेबस रखा गया है और पार्ट टू में स्पेशलाइजेशन रखी गई है, और जिसमें मेजॉरिटी ऑफ द सिलेबस जो है वो सोशलॉजी के साथ डील करता है। तो इस दूसरे पार्ट में सिक्सटी मार्क्स रखे गए हैं और इसको छः यूनिट्स में डिवाइड किया गया है। दस दस मार्क्स रखे गए एक यूनिट में। बिफोर कि हम एक वीडियो लेक्चर सीरीज स्टार्ट करें इस सिलेबस पे, हम सिलेबस को थोड़ा जान लेते हैं ताकि सिलेबस को ताकि सिलेबस के साथ थोड़ी हमें अंडरस्टैंडिंग आ जाए कि इस सिलेबस को कैसे पढ़ना है, कहाँ तक पढ़ना है और किस तरीके से पढ़ना है। उसके लिए हम देखते हैं कि जो यूनिट नंबर वन है, यूनिट नंबर वन में रखे जो टॉपिक्स रखे गए हैं वो है सोसाइटी, कम्युनिटी और एसोसिएशन। इन टॉपिक्स को समझना है आपको, ये होते क्या है, सोसाइटी क्या होती है, कम्युनिटी क्या होती है और एसोसिएशन क्या होती है, इनके डिफरेंसेस क्या हैं और इन टॉपिक्स पे किस किस सोशोलॉजिस्ट ने क्या कहा है, सोसाइटी को किस सोशोलॉजिस्ट ने क्या कहा है। जैसे लाइक मैकलीवर ने कहा society is a web of social relations. तो इन चीज़ों को आपको समझना है और याद रखना है कि किसने, किस सोशोलॉजिस्ट ने किस तरीके से किस चीज़ को डिफाइन किया है। कम्युनिटी को समझना है, कम्युनिटी के टाइप्स समझने हैं, किस सोशोलॉजिस्ट ने कौन कौन सी टाइप ऑफ कम्युनिटी दे दी, उसका नाम क्या था वो याद रखना है, और उसके जो फीचर्स हैं, सोसाइटी कम्युनिटी एसोसिएशन के फीचर्स हैं, क्योंकि मैंने जो पिछले ईयर्स में जो क्वेश्चन देखे उनमें ये कहा गया है कि आप इसको आइडेंटिफाई कीजिए, क्या ये कम्युनिटी है, सोसाइटी है या एसोसिएशन है। तो फीचर्स भी बहुत अच्छे से समझने हैं। देन द एसोसिएशन जो कि एक रिसेंट ट्रेंड है, इस दौर में सबसे ज़्यादा एसोसिएशंस बनते हैं, तो इसको भी समझना है कि एसोसिएशन क्या होती है, एसोसिएशन के एम्स क्या होते हैं, इंटरेस्ट्स क्या होती है, कम्युनिटी, सोसाइटी और एसोसिएशन में डिफरेंसेस क्या है, ठीक है। देन जो आपका दूसरा टॉपिक रखा गया वो है सोशल स्ट्रैटिफिकेशन। सोशल स्ट्रैटिफिकेशन में आपको ये समझना है कि सोशल स्ट्रैटिफिकेशन क्या होती है, सोशल स्ट्रैटिफिकेशन सोशोलॉजिस्ट ने क्यों दी है। ये एक मेंटल कांस्टेंट है जिससे हम सोसाइटी में इनइक्वालिटीज़ को समझते हैं, हायरार्की को समझते हैं, और स्पेशली आपको समझना है सोशल स्ट्रैटिफिकेशन इन इंडिया, कि इंडिया में सोशल स्ट्रैटिफिकेशन कैसे है। इस सिलेबस में मैं आपको बता रहा हूँ, इस सिलेबस में आपको जो सबसे ज़्यादा पढ़ना है, जिस पे आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है, वो है इंडियन पर्सपेक्टिव, कि इंडियन पर्सपेक्टिव क्या है। हर किसी टॉपिक में आपको इंडियन पर्सपेक्टिव समझना है। देन आफ्टर आपको ये समझना है कि सोशल इंस्टीट्यूशन नॉर्म्स क्या होते हैं, वैल्यूज क्या होते हैं, फोकस क्या होते हैं, मोर्स क्या होते हैं, कि इन कंसेप्ट्स को आपको अलग-अलग से समझना है और आइडेंटिफाई करना है, क्योंकि उसके बाद आपको डायलॉग दिया जाएगा एग्जाम में, आपको बताया जाएगा क्या ये नॉर्म है, क्या ये वैल्यू है, क्या ये फोकस है, क्या ये मोर्स है, और इनकी इंपॉर्टेंस।
इनकी इंपॉर्टेंस सोसाइटी में कितनी है, कि ये एक इंडिविजुअल को कितना कंट्रोल करते हैं, एक इंडिविजुअल को कितना कंट्रोल करते हैं और एक स्ट्रक्चर में ये कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, कि ये सोशल कंट्रोल में कितना, कितने इंपॉर्टेंट है ये एक सोशल स्ट्रक्चर में। देन आफ्टर आपको ये समझना है कि उसके बाद जो टॉपिक है वो है family, marriage and kinship. Family में आपको, मैरिज में आपको ये समझना है मैरिज, मैरिज के टाइप्स और मैरिज, मैरिज के types, marriage in Hindus, marriage in Muslims, marriage in Christians. उसमें आपको ये भी समझना है कि डाइवोर्स कैसे होता है, डाइवोर्स के, divorce among Hindus, Muslims and Christians. और उसके बाद आपको ये समझना है कि मैरिज किस कल्चर में कैसे होती है, उसके ट्रेंड्स क्या है और इसके रिसेंट ट्रेंड्स क्या आए हैं। किनशिप आपको समझनी है। किनशिप में सबसे ज़रूरी जो आपको समझनी है, किनशिप में आपको ये समझना है कि किनशिप में किस किस ने स्टडी की है, किस किस सोशोलॉजिस्ट ने इसने स्टडी की है। जैसे आपको इरावती कर्वी को समझना है। इरावती कर्वी जो है, इरावती कर्वी ने काम किया है, इरावती कर्वी ने काम किया इंडियन किनशिप सिस्टम में। जैसे उन्होंने दो टाइप्स दिए हैं, दयाभागा सिस्टम और मिताक्षरा सिस्टम। देन आपको फैमिली को समझना है कि फैमिली क्या होता है, फैमिली के टाइप्स क्या होते हैं, कौन सी फैमिली कहाँ एग्जिस्ट करती है, मॉडर्न ट्रेंड्स क्या है फैमिली में, वो सबसे ज़रूरी है, ठीक है। और उस पर स्टडीज़ कि सोशोलॉजिस्ट ने कौन सी स्टडी की है, कितने टाइप्स दिए हैं। Then after social change, social change में आपको ये समझना है कि इंडिया में सोशल चेंज कैसे आई। उसके लिए आपको कन्फाइन रखा गया है किसी इन तीन टॉपिक्स के अंदर कि आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन समझनी है, आपको ग्लोबलाइजेशन समझनी है, आपको मॉडर्नाइजेशन। इंडस्ट्रियलाइजेशन आपको समझनी है आफ्टर द इंडिपेंडेंस की इंडस्ट्रियलाइजेशन 1991, जिसको हम एलपीजी बोलते हैं या रियो मनमोहन भी बोलते हैं, कि उसकी वजह से सोशल चेंजेस कैसे आए, इंडिया ने इंडस्ट्रियल पॉलिसी को कैसे अडॉप्ट किया धीरे धीरे, और उसके बाद एफडीआई, ठीक है। देन आपको ग्लोबलाइजेशन समझना है। ग्लोबलाइजेशन में आपको क्या समझना है, ग्लोबलाइजेशन में आपको ये समझना है कि ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, ग्लोबलाइजेशन पे किस पे किस किस ने काम किया, world perspective as well as Indian perspective. World perspective में आपको रोनाल्डो रॉबर्टसन को ज़रूरी पढ़ना होगा, मार्श मैकमोहन को पढ़ना होगा, देन आपको पढ़ना होगा जैसे वेलरस्टाइन को पढ़ना होगा, और इंडियन पर्सपेक्टिव में आपको ग्लोबलाइजेशन में अर्जुन अप्पादुरई को पढ़ना होगा, योगेंद्र सिंह को पढ़ना होगा। तो इनको समझना होगा कि इनका पर्सपेक्टिव क्या था ग्लोबलाइजेशन पे। Then the concept is modernization. Modernization क्या होता है, मॉडर्नाइजेशन कहाँ से स्टार्ट हुआ, आपको एनलाइटनमेंट तक जाना पड़ेगा कि मॉडर्नाइजेशन वेस्ट में कैसे आई, और देन इंडियन पर्सपेक्टिव में आपको जो मैं आपको कह रहा था कि इस सिलेबस में सबसे ज़्यादा फोकस आपको इंडियन पर्सपेक्टिव पे काम करना होगा, उसको समझना होगा कि दीपांकर गुप्ता ने मिस्टेकन मॉडर्निटी का कंसेप्ट जो दिया है, दीपांकर गुप्ता को समझना होगा, देन आपको योगेंद्र सिंह को समझना होगा। उसके बाद जो यूनिट सेकंड आपको दिया गया है उसमें पहला जो टॉपिक है वो gender inequalities and issues. Gender को समझना होगा, what is gender and what sex, gender क्या होता है, सेक्स क्या होता है, gender inequalities, issues, gender issues क्या है, उसमें आपको ज़रूरी समझना होगा फेमिनिज्म, फेमिनिज्म, फेमिनिस्ट वेव्स आपको समझने होंगे। उसके बाद उसमें जो पर्सपेक्टिव्स है, फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव्स है, liberal, radical, social, social and post modern जो है वो समझने होंगे। और देन आपको रिसेंट ट्रेंड समझने होंगे, जैसे एलजीबीटी के राइट्स समझने होंगे, L G B T Q I A समझना होगा ये क्या है, और उसमें इंडियन पर्सपेक्टिव ज़रूरी समझना होगा जो इको फेमिनिज्म है, जिसमें वंदना शिवा ने काम किया है, बीना अग्रवाल ने काम किया है, और कल्चरल फेमिनिज्म जो लीला दुबे का है, तो इसमें भी इंडियन पर्सपेक्टिव को अच्छे से समझना होगा आपको। देन उसके बाद आपका है जेंडर लॉज, जेंडर लॉज क्या है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या जेंडर लॉज है, आईपीसी को पढ़ना होगा, और जो लॉज है, राइट्स है, जो भी प्रोविजन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उनको समझना होगा। देन आपको समझना होगा ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं, ह्यूमन राइट्स का कंसेप्ट क्या है। देन आपको समझना है, उसके बाद आपका जो टॉपिक है वो है human development, theories of human development. लेकिन इस टॉपिक में हमें कन्फाइन रखा गया है, हमें सिगमंड फ्रायड को समझना होगा और, और एरिक एरिक्सन को समझना होगा कि उनकी जो थ्योरी थी ह्यूमन डेवलपमेंट पे, उसी को समझना होगा, ठीक है। देन आपको ये पढ़ना है कि सोशलाइजेशन जो है, socialization and its theories, socialization, socialization के थियरीज और मोस्टली उसमें जो है C H Cooley looking glass self theory और जी एच मीड को कवर करना होगा। उसके बाद जो साइकोलॉजी का कंसेप्ट है, जो एंजाइटी डिसऑर्डर है, फोबिया क्या होता है, ओसीडी क्या होता है, जेडी क्या होता है, पैनिक डिसऑर्डर क्या होता है, इसमें यह समझना है कि ये होते क्या है, पहले मीनिंग, फिर काजेज इसके, फिर इसके इम्पैक्ट्स। जब इम्पैक्ट्स पढ़ते हैं तो सिम्टम्स एक इंडिविजुअल में कैसे आइडेंटिफाई हो जाएंगे कि इसको इस चीज़ का डिसऑर्डर है या इसको ये एंजाइटी है, एंजाइटी डिसऑर्डर है। सिम्टम्स और रेमेडियल मेजर्स क्या है इसके, साइकोलॉजिस्ट्स ने किस तरह से कहा कि हम इन चीज़ों को कैसे कवर अप करेंगे, यानी कि इसका मेडिसिन और इसके थेरेपीज जो हमें समझनी है। देन उसके बाद ह्यूमन राइट्स आपको समझना है, human rights concept and evolution, human rights concept क्या है और एवोल्यूशन कैसे हो गया, ये कैसे आया ये कंसेप्ट, ठीक है। उसके बाद आपको समझना है universal declaration of human rights, ठीक है, यूनिवर्सली डिक्लेयर कैसे हो गए ह्यूमन राइट्स, वो कंसेप्ट समझना है। उसके बाद अंडरस्टैंडिंग सेक्स जेंडर, सेक्स क्या होता है, जेंडर क्या होता है, डिफरेंसेस क्या है, सेक्स कौन सा कंसेप्ट है और जेंडर कौन सा कंसेप्ट है, ये बायोलॉजिकल कंसेप्ट है, कल्चरल कंसेप्ट है। Sexual division of labour, sexual division of labour में आपको ये समझना है कि सेक्स के बेसिस पे लेबर को डिवीजन की डिवाइड किया जाता है। जो लो लोअर पेड जॉब्स है वो विमेन्स को दिए जाते हैं, हायर पेड जॉब्स वो हायर ये मेल को दिए जाते हैं। देन आफ्टर आपको समझना है कि वर्क का जो रेशो है, रेशो प्रोपोर्शन वो कितना है।
उसके बाद women rights and child rights, women के राइट्स क्या है और चाइल्ड के राइट्स क्या है, बच्चों के क्या क्या राइट्स है, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन को हमें पढ़ना पड़ेगा, कौन कौन सा प्रोविजन है, कौन कौन सा आर्टिकल है, ठीक है। देन उसके बाद सोशल इविल्स जो है, हमें इसमें ये पढ़ना है कि चाइल्ड अब्यूज़, जो अभी फ्रंट लाइन पे एक सोशल प्रॉब्लम आ रही है कि चाइल्ड का अब्यूज़ हो रहा है, किस तरह से हो रहा है, कौन उसमें इन्वॉल्व ज़्यादा है, काजेज़ क्या है उसके, इम्पैक्ट्स क्या पड़ेंगे अगर चाइल्ड इस पर ज़्यादा से ज़्यादा होगा, तो गवर्नमेंट क्या कर रही है इसके लिए, कौन से प्रोविजंस ला रही है, कौन सा रोल कर रहा है इसके लिए गवर्नमेंट, कितना कंट्रोल कर रहा है, किस स्टेट में ज़्यादा है। उसके बाद चाइल्ड लेबर को भी इसी तरह से समझना होगा, चाइल्ड लेबर होता क्या है, सोशोलॉजिस्ट चाइल्ड लेबर किसे बोलते हैं, चाइल्ड लेबर के काजेज़ क्या है, इम्पैक्ट्स क्या है, चाइल्ड लेबर का जो डेटा है वो कौन रिलीज़ करता है, कहाँ से आता है, उसको समझना है, कहाँ ज़्यादा है, कहाँ कम है, कॉजियल फैक्टर्स क्या है, फीमेल फेटिसाइड ये क्या होता है, इसकी वजह से क्या हो रहा है, इम्पैक्ट क्या हो रहा है फीमेल्स पे, जेंडर पे क्या क्या इम्पैक्ट हो रहा है। देन आपको समझना है इन्फेंटिसाइड क्या होता है, इसके काजेज़ क्या है, इसके इम्पैक्ट्स क्या है, प्रोविजंस क्या है, किस तरह से इसको कंट्रोल किया जा रहा है, कौन से प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं, इंडिविजुअल्स में कॉन्शियसनेस कैसे डेवलप की जाती है, एनजीओज क्या रोल कर रहे हैं, गवर्नमेंट क्या रोल कर रहा है। And then after you have to understand drug addiction क्या होता है, ड्रग एडिक्शन से इम्पैक्ट्स क्या आ रहे हैं। जैसे आपको पता ही अभी एक फ्रंट लाइन का इशू है जम्मू कश्मीर में, तो ये धीरे धीरे इंक्रीज क्यों हो रहा है, इसकी वजह क्या है, काजेज़ क्या है इसके, रेमेडियल गवर्नमेंट क्या कर रहा है इसके को, इसके लिए, तो इसका डेटा क्या है, इसका डेटा कितना है, ये किन में ज़्यादा है, यूथ में ज़्यादा है, मैरिड में ज़्यादा है, अनमैरिड में ज़्यादा है, काजेज़ क्या है, तो इस चीज़ को भी समझना होगा। उसके बाद जो आपका यूनिट रखा गया है वो है, उसके बाद आपका पॉवर्टी का यूनिट रखा गया है, सॉरी एक सेकेंड, देन आपका ये यूनिट रखा गया है कि पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट। पॉवर्टी को समझना है, पॉवर्टी होता क्या है, पॉवर्टी के टाइप्स क्या होते हैं, और इंडिया में कौन कौन सी कमेटी बनाई गई इसके लिए कि हम पॉवर्टी को मेजर कैसे करें, रूरल में कैसे करें, अर्बन में कैसे करें, ठीक है, हिली एरियाज में कैसे करें, तो उसके लिए कमेटीज़ को समझना है। फिर हमें ये समझना है कि पॉवर्टी को मेजर कौन करता है इंडिया में, किस लाइन पे मेजर करते हैं, कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन एक्सेप्ट की गई, कौन सा इंस्टीट्यूशन इस पे रिपोर्ट पब्लिश करता है, कौन सा इंस्टीट्यूशन इसे मेजर करता है, और इंडिया ने क्या क्या प्रोग्राम्स उठाए। जैसे हमें पढ़ने होंगे श्री इंदिरा गांधी का प्रोग्राम, उनके टाइम पे कौन से प्रोग्राम्स थे, जो अभी सरकार है वो क्या कर रही है, उन्होंने कौन कौन सा प्रोग्राम लिया है इसके लिए। और फिर अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट के टाइप्स, अनएम्प्लॉयमेंट कितना है, किस स्टेट में ज़्यादा है, कौन कौन सा प्रोग्राम आ रहा है गवर्नमेंट की तरफ से इसको कंट्रोल करने के लिए, कंट्रोल इसको डिक्रीज़ करने के लिए, सॉरी इसको डिक्रीज़ करने के लिए, सोशल प्रॉब्लम्स कंट्रोल नहीं होते, उनको डिक्रीज़ किया जाता है।
वो एकदम से ख़त्म नहीं होती है। देन आपको ये समझना है कि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन क्या होता है, पॉपुलेशन जो बढ़ रही है, ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, टेम्परेचर इंक्रीज कैसे हो रहा है, क्लाइमेट चेंजेस, क्लाइमेट में कैसे चेंजेस आ रही है, उसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है, हो रहा है, इंडिकेटर्स ऑफ सोशल डेवलपमेंट, कि अगर सोशल डेवलपमेंट हो रहा है, सोसाइटी में डेवलपमेंट हो रहा है, लेकिन उसको हम मेजर कैसे करेंगे, किन चीज़ों पे मेजर करेंगे, कौन से क्राइटेरियाज हम लेंगे जिसकी वजह से हम, जिस पे हम मेजर करेंगे कि सोसाइटी में डेवलपमेंट हो रहा है। जैसे एग्जांपल हम एजुकेशन को लेते हैं, इकॉनमी को लेते हैं कि इन चीज़ों में डेवलपमेंट हो रही है तो हम कहते हैं हाँ डेवलपमेंट हो रही है, ठीक है। देन उसके बाद ट्रैफिकिंग हमें समझना है, बेगरी हमें समझनी है, करप्शन समझना है, इन चीज़ों को समझना है कि ये होता क्या है, सोशल जस्टिस से क्या बोलते हैं, इसके टाइप्स कितने होते हैं, इसके काजेज़ कितने होते हैं, इस पे सबसे ज़्यादा कहाँ ये चीज़ें होती है, करप्शन कहाँ होता है, किस सेक्टर में ज़्यादा करप्शन होता है, और कौन-कौन से प्रोग्राम्स चल रहे हैं, कौन-कौन से इंस्टीट्यूशंस क्रिएट किए हैं गवर्नमेंट ने ताकि इस चीज़ को कम किया जाए, जो ये सोशल प्रॉब्लम है इसको हम थोड़ा कंट्रोल में रखें, ये ज़्यादा बढ़े ना, ठीक है। उसके बाद जो आपका यूनिट रखा गया है वो है growth and development, unit number five. इसमें यूनिट नंबर फाइव में आपको ये चीज़ें समझनी है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट क्या होता है। Growth and development, food, nutrition, health and fitness, physiology and promoting health, ठीक है। ये टॉपिक्स रखे गए हैं। Food science and processing, chemical analysis of food, food personal hygiene, तो ये चीज़ें समझनी है। आप ये सोच रहे होंगे ये यूनिट जो है ये तो बायो का यूनिट है, नहीं, ये सोशियोलॉजी ऑफ हेल्थ का है। सोशियोलॉजी ऑफ हेल्थ ये एक इमर्जिंग ब्रांच है सोशियोलॉजी का, जिस पे आज सबसे ज़्यादा काम हो रहा है कि सोशियोलॉजी ऑफ हेल्थ में ये चीज़ें आती हैं कि हेल्थ के रिलेटेड जो इश्यूज़ है, हेल्थ के रिलेटेड जो टॉपिक्स है उनको स्टडी करना है। इसमें क्या क्या रखा गया है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को, फूड न्यूट्रिशन क्या होता है, हेल्थ और फिटनेस, हेल्थ कैसे रहेगा, fitness, physiology of promoting health, health को कैसे प्रमोट करे, फूड साइंस क्या है, chemical, food and personal hygiene, ठीक है। तो ये यूनिट भी उतना टफ नहीं है, इजी है ये यूनिट। अगर इस यूनिट के लिए मुझे टाइम मिला, मेरा एक फ्रेंड है जो पीएचडी कर रहा है सोशियोलॉजी ऑफ हेल्थ में, तो मैं उसे बुलाऊंगा इंशाल्लाह, अगर मुझे टाइम मिला तो उसको इस यूनिट को हम कवर करेंगे, उसे हम बोलेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इस यूनिट को कवर कीजिएगा, तो वो अगर उनको टाइम मिला तो इंशाल्लाह उनको बुलाएंगे इस यूनिट पे हम। देन आफ्टर जो यूनिट नंबर सिक्स है इसमें टेन मार्क्स रखे गए हैं और इस यूनिट में सबसे ज़्यादा क्या रखे गए, इस यूनिट में सबसे ज़्यादा स्कीम्स रखे गए हैं कि स्कीम्स क्या क्या लाई गई है, governmental and non governmental both, दोनों जो गवर्नमेंट की नहीं है और जो गवर्नमेंट की है जिसमें एनजीओज काम करते हैं वो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस होती है, ठीक है। देन उसके बाद हमें ये समझना है कि नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस में, नॉन गवर्नमेंटल प्रोग्राम्स और गवर्नमेंटल प्रोग्राम्स में मेडिकल हेल्थ केयर क्या है, adoption, foster care, institutional care, child children act and children rights, इनके rights, family and family welfare programme क्या है, ये प्रोग्राम क्या था, कब आया, इसको क्यों लाया गया, प्रॉब्लम क्या थी उस टाइम, उस प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए ये प्रोग्राम लाया गया, एम क्या था इसका। उसके बाद एम के बाद हमें यह समझना टारगेट ग्रुप कौन था, किस पे उन्होंने काम किया उस टाइम, जिस ग्रुप पे ये काम जिसके लिए ये लाया गया, और उस पे ये स्कीम जो लाई गई ये स्टेट की थी, स्टेट स्पॉन्सर्ड थी या सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम थी, किसने इस पे ज़्यादा जो फंड खर्च किया, किसने इस पे फंड ज़्यादा दिए, तो उसको समझना है। देन हमें ये समझना है early child care and education, early child care and education क्या होता है, और उसके बाद ओल्ड एज, ओल्ड एज क्या होते हैं, ओल्ड एज हम किसे कहेंगे सोशियोलॉजी के लिए, ओल्ड एज कौन होते हैं, उनके लिए स्कीम्स क्या है, उनके लिए गवर्नमेंट ने क्या क्या प्रोविजंस रखे, डिसेबिलिटी स्कीम्स, जो डिसेबल होते हैं किसे डिसेबल कहा जाता है, कितना परसेंट डिसेबल एक्सेप्ट किया जाता है, और उसके बाद ये समझना है डिसेबिलिटी स्कीम्स क्या क्या है इंडिया में, ठीक है। तो ये स्कीम जो है ये कन्फाइंड विद इन इंडिया हमें पढ़नी है, इंडिया से कहाँ, किस मिनिस्ट्री से कौन सी स्कीम आई, किस मिनिस्ट्री ने इसको अप्रूव किया और कौन इसको स्पॉन्सर कर रहा है, ठीक है। देन उसके बाद ये स्कीम्स हमें समझनी है, Poshan Abhiyan, Poshan tracker, Poshan Vatika, supplementary nutrition programme और आंगनवाड़ी, ठीक है। इन स्कीम्स को समझना है, कब आई, डेट याद रखना है, ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, एम्स क्या थे इसके, टारगेट ग्रुप क्या था, कितना काम किया इस स्कीम ने, ठीक है, कब इम्प्लीमेंट हो गई, बस ये समझना है इसमें। और उसके बाद जो लास्ट वाला है, जो लाडली बेटी स्कीम है, स्टेट मैरिज असिस्टेंस स्कीम जो आई, ये कब आई, इसका मकसद क्या था, क्यों आई, एम क्या था, ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, टारगेट ग्रुप कौन था, कौन सी स्कीम थी, सेंटर की थी या स्टेट की स्कीम थी, ठीक है, तो वो समझना है इसमें और इन स्कीम्स को याद रखना है। तो ओवरऑल अगर हम कहें जो सिलेबस है वो ज़्यादा उतना डिफ़िकल्ट नहीं है, लेकिन उतना इजी भी नहीं है कि इस सिलेबस को हम उतना इजी ले ले ले। अगर हम देखें तो इसमें मुझे लगता है एक दो महीने लग जाएंगे एक वीडियो लेक्चर सीरीज़ बनाने में, तो उसकी आप चिंता ना करें, मैं वो अवेलेबल कर दूंगा आपको। हाँ, अब फाइनल टच की ओर बढ़ते हैं कि कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर इस सिलेबस पे अगर हम कोई बुक लाए या हमें अगर एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है तो हम वो स्टडी करें, तो वो बुक कौन-कौन सी हम लेंगे, कौन-कौन सी बुक हमें लेनी चाहिए इसके लिए, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ बुक नंबर वन, मैं कुछ बुक्स दो चार आपको बताऊंगा। जो बुक नंबर वन है वो है प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी, ठीक है। प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी याद रखेंगे by C N Shankar Rao.
C N S H A N K A R, Shankar Rao, R A O, C N Shankar Rao की बुक प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी। और दूसरी बुक जो है वो है sociology of Indian society. Sociology of Indian society भी किसकी है? वो भी शंकर राव की है, ठीक है। ये दूसरी बुक है, ये आप ले सकते हैं, वो भी इसी की है, लेकिन इसका ये ख्याल रखना है, इसका अपडेटेड वर्जन लेना है, पुरानी वाली नहीं लेनी है। फिर है तीसरी जो बुक है वो आप ये ले सकते हैं, social problems in India, social problems in India by Shankar Rao, ठीक है। इसका फोर्थ वर्जन आया है तो वही लीजिएगा आप। उसके बाद जो फोर्थ वाली बुक है वो आप फोर्थ जो बुक है वो है essentials of sociology, essentials, essentials of sociology. अगर कोई सिविल सर्विस के लिए पढ़ रहा है आपके कज़न्स में या कोई आपका रिश्तेदार, तो उसके पास ये बुक हो सकती है। ये नितिन सांगवान की है, नितिन सांगवान, ठीक है। फिफ्थ बुक जो है वो आप लिख सकते हैं हरलम्बस थीम्स एंड पर्सपेक्टिव्स, ये वो एक बड़ी बुक है, इसको भी आप ले सकते हैं अगर कोई आपका कश्मीर यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है सोशियोलॉजी का या कोई दोस्त है तो उसके पास ये अवेलेबल होगी। इसमें एक ही यूनिट आपको पढ़ना है, वो है जेंडर का यूनिट। इसमें एक यूनिट है जिसका नाम है जेंडर, तो वो आप पढ़ सकते हैं जिसमें आपका जेंडर के सारे टॉपिक्स कवर हो जाएंगे। सो, शुक्रिया, thanks to all of you. अगर आपको कोई भी, अ, क्वेरी है वो आप बता सकते हैं। एंड, अ, अगर आपको लगा कि आपने कुछ सीखा इस, अ, लेक्चर में तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। Thanks to all of you.